Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है jai hind reactions पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट, एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही मजेदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे कि Arzoo kazmi की गुगली में फंस गया Qamar Cheema। जी हां, जैसे ही Arzoo kazmi ने हमारे प्यारे देश भारत पे सवाल किए तो Qamar Cheema बातों को गोल गोल घुमाने लगा। तो इस वीडियो में आप देखेंगे बड़ा ही मजेदार डिस्कशन। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
तो भारत के साथ ट्रेड करने का कहा है इसहाक डार साहब ने कि हमारी जो बिजनेस कम्युनिटी है वो भी इंटरेस्टेड है, लेकिन भारत में भी इलेक्शंस होने जा रहे हैं। सबसे पहले तो इलेक्शंस को आप कैसे देखते हैं? जाहिर है कि यही लग रहा है कि एक बार फिर पीएम मोदी ही दोबारा पीएम बन के आएंगे। क्या बात हो सकेगी? क्या ट्रेड वो लोग करने को तैयार होंगे? क्योंकि जब भी उनके साथ कोई काम किया गया है तो उनको मालूम ही है कि किस किस तरह से यहाँ से उनको शिकायत रही है पाकिस्तान से।
मैडम, शिकायतें हमेशा दो तरफा ही होती हैं, एक तरफा कोई शिकायत नहीं होती। इंडिया को भी पाकिस्तान से बड़ी शिकायतें हैं, पाकिस्तान को भी इंडिया से शिकायतें हैं। ये कह देना कि जी वो उनको शिकायत है और हमें कोई शिकायत नहीं है, मैं समझता हूँ ये भी ज़्यादती है। लेकिन अगर हम ये कहें कि हमने भी बड़ी ज़्यादतियाँ की हैं, इसमें तो कोई शक नहीं है। ना कारगिल होता, ना जो मुंबई के वाक़यात होते, ना बाकी वाक़यात होते, तो बहुत सारी और चीज़ें अभी ना होती। लेकिन on the contrary India side पे भी देखें तो उनके भी आपको पता है आ, वो भी एक एक नई स्टाइल में काम करना चाह रहे हैं। सो ये मैडम ये है, ये रहेगा। सो ट्रेड की बात, वो जो वो वज़ीर ख़ारजा साहब ने उस दिन बात की थी ट्रेड की, लेकिन मेरा ख्याल है वो फिर गए हैं उससे। उस दिन तो उन्होंने कहा था जी कि ठीक है हम ट्रेड करेंगे, अब वो कहते हैं नहीं हम नहीं करेंगे। उसकी वजह ये है कि वो कहते हैं कि आ, आ, क्या उसे बोलते हैं, आ, आ, जिसे कहेंगे ना कि वो ये समझते हैं कि पाकिस्तान के जो वज़ीर ख़ारजा वो बात करके फंस गया कि बिजनेस कम्युनिटी का नाम लिया कि हम ट्रेड करना चाहते हैं, लेकिन इंडिया बात ही नहीं करना चाह रहा। सो मैंने बहुत सारे रिटायर्ड लोगों से पूछा कि ये फॉरेन मिनिस्टर क्या कह रहा है, उन्होंने कहा ये फॉरेन मिनिस्टर की अपनी ज़ाती राय है, ये फॉरेन मिनिस्टर की ज़ाती राय है, फॉरेन मिनिस्टर ये अपनी मर्जी कर रहा है, लेकिन ये हकीकत ऐसे नहीं है। आप समझ रही हैं बात को? ये पॉलिसी नहीं है, ये उनकी ख्वाहिश हो सकती है।
जी।
You are getting my
मगर गलत तो नहीं है सर, ख्वाहिश भी अगर है तो कोई गलत बात तो नहीं है अगर ट्रेड दोबारा खोली जाए।
मैडम बात ये नहीं मैं कर रहा, मैं ये कह रहा हूं कि वो कह रहे हैं ये हो सकता है इनकी ख्वाहिश हो।
हम्म।
हमारे क्या नाम है जो इसहाक डार साहब, ये उनकी ख्वाहिश हो सकती है, पॉलिसी नहीं है।
इसहाक डार साहब के,
पॉलिसी ऐसे नहीं मैडम आती, पॉलिसी आपका सिस्टम देता है। और उन्होंने शायद जो बात की है वो अभी तक आप ये समझ लें कि ये पॉलिसी नहीं बनी, ये ख्वाहिश थी ज़ाती उनकी। ये आपका सिस्टम समझता है। मैं जो मेरी इंफॉर्मेशन है, आई मे बी रॉन्ग, लेकिन मुझे ऐसे लग रहा है कि ये वो चीज़ सोच रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल, लेकिन डॉक्टर साहब मुझे ये बताइए ना कि पाकिस्तान जो है उसको भारत से क्या शिकायत है? इसलिए कि भारत की तरफ से तो कई चीजें हैं, कारगिल भी है, उसके अलावा मुंबई अटैक्स भी हैं, कई बार ये नॉन स्टेट एक्टर भी क्रॉस करके जाते हैं, बहुत सी चीजें वो तो गिनवाते हैं हम जैसे जाते हैं टीवी चैनल्स पे हम लोग, लेकिन हमारे पास से हमें क्या शिकायत है? हमने मतलब भारत ने क्या किया हमारे साथ?
मैडम पाकिस्तान को पचास हजार शिकायतें हैं भारत से। पाकिस्तान ये समझता है कि ये जो पाकिस्तान आजकल बिजी है ये नॉन स्टेट एक्टर्स में, इसमें भारत बड़ा एक्टिव है। आप पाकिस्तान की जितने भी अगले दिन आपने सुना नहीं है पाकिस्तान के जो क्या नाम था उनका एडवाइजर हैं प्राइम मिनिस्टर के ऑन अफगानिस्तान, दुरानी साहब, उन्होंने कहा है कि this is India behind it.
हम्म।
So वो तो कह रहे हैं कि जैसे वो कुलभूषण यादव की बात करते हैं कि वो उनका एक नेटवर्क पकड़ा गया, फिर वो बहुत सारे डॉसियर जो इंटरनेशनल कम्युनिटी को दिए हैं इस हवाले से। आपने हाल ही में देखा होगा कि फॉरेन सेक्रेटरी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी कि इंडिया बहुत सारी चीज़ों में इन्वॉल्व है पाकिस्तान में, लोगों को मारने मराने में। एंड then back चले जाएं जो बड़े पैमाने पे इश्यूज थे, जाहिर बात है जो मिसट्रस्ट है वो कश्मीर पे जाहिर बात है मिसट्रस्ट है। दूसरा पाकिस्तान ये समझता है कि शायद ये हाल ही में आई थिंक मैंने आर्मी चीफ की स्टेटमेंट कहीं मैंने पढ़ी थी कि जो शायद भारत अभी भी पाकिस्तान की एग्जिस्टेंस को रिकग्नाइज नहीं करता। So there is a there you know ये पाकिस्तान के अंदर ये बड़ी स्ट्रॉन्ग परसेप्शन है इसके अंदर। आपका जो सिटिंग एडवाइजर है आसिफ दुरानी अफगानिस्तान पर उन्होंने क्या कहा है? उन्होंने कहा है इस पे वो लगे हुए हैं, मसरूफ रखा हुआ उन्होंने पाकिस्तान को कि ठीक है जी मसरूफ करें इनको, थोड़े से पैसे दें नॉन स्टेट एक्टर्स को और आप इनको मसरूफ कर दें। सो ये ये चलता रहता है। मैं वैसे एक बात बताऊं, ममालिक के हवाले से ये चलता रहता है, ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन मुझे लगता है इंडिया और पाकिस्तान के मसले में मैडम ये लंबा हो गया। It should not have been that long, it should not be like this. और देखें इस वक्त पाकिस्तान को भारत से काम ज़रूर करना चाहिए, कारोबार ज़रूर करना चाहिए, लेकिन भारत इस वक्त इंटरेस्टेड नहीं है। ठीक है, भारत समझता है कि ये आज अगर हम पाकिस्तान के साथ काम करेंगे तो पाकिस्तान को फ़ायदा होगा, हमें कोई फ़ायदा नहीं है। So wait for the time. So मैं तो ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि पाकिस्तान को भी वेट ही करना चाहिए, इतनी जल्दी को ਭੱਜ ਭੱਜ ਕੇ ਜਾਣ ਦੀ ਲੋੜ कोई नहीं है। इंडिया देखें is an important country in the world and the region, हमारे लिए भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, हमारी कल्चर एक रही है, हमारी हिस्ट्री एक है, हमारा बोल चाल एक है, ज़ुबान एक है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमारी इकट्ठी हैं, हम समझ सकते हैं वहाँ पे जो कुछ हो रहा है उसको बहुत जल्दी से वो यहाँ पे चीज़ों को समझ सकते हैं। इंडिया और चीन की जितनी मर्जी लड़ाई हो जाए ना, इंडियंस को चीन की समझ आती है ना चीनियों को इंडिया की समझ आती है।
ठीक है। आपको पता है इंडियन मीडिया भी जब चाइना से लड़ाई होती है तो पाकिस्तानियों को बिठा के तो चाइना की बात करता है, ਦੱਸੋ ਤੁਹਾਡੇ ਯਾਰ ਨੇ ਕੀ कह रहे हैं, ठीक है ना, कहते हैं ना वो, बताएं आपके दोस्त हैं चाइना वाले, बताएं क्या कर रहे हैं चाइना के साथ आप, ठीक है। आप ज़ाहिर बात है ना चिंग पोंग टोंग, ना कोई समझ आनी उसकी, ना कोई बात होनी, तो ना कोई कुछ होना। सो लिहाजा वो पाकिस्तान को पकड़ लेते हैं। सो इंडिया को मजा तो पाकिस्तान के साथ ही आता है और पाकिस्तान को मजा इंडिया के साथ ही आता है। लेकिन इस वक्त देखें पाकिस्तान में हॉक्स रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर हॉक्स रहे हैं, उन हॉक्स ने बड़ा मामलात खराब किए हैं। अभी इंडिया के अंदर भी हॉक्स हैं, ठीक है। जैसे आप अमित शाह साहब को सुने, वो क्या कहते हैं, कहते हैं ले लेना कश्मीर इनसे। आप राजनाथ सिंह साहब को सुने, वो क्या कहते हैं, ले लेना इनसे गिलगित बल्तिस्तान, हम हमला करेंगे, वो हमारा है। ये हॉक्स है ना, this is a hawkish attitude.
तो सर यहाँ से भी तो कहते हैं ना ग़ज़वा हिंद कर देंगे और क्या कर देंगे करके।
मैंने आपने समझ ही नहीं लगी मैंने क्या कहा है। मैंने पहले वो बोल दिया मैडम, आपने सुना नहीं मैंने।
तो अपने आप, आप सुना है मैंने, लेकिन अपने लोगों को भी तो गिना करें ना। लेकिन सर वो आप जो कह रहे थे आर्मी चीफ का कि उन्होंने कहा कि जी अ, इंडिया जो है रिकॉग्नाइज नहीं करता पाकिस्तान को, तो अगर नहीं ना करता होता तो एम्बेसी कैसे होती वहां पे, हाई कमिश्नर कैसे होता? वरना तो वही होता है जैसे हम लोग नहीं करने देते इसराइल को।
मैडम मैडम वो रिकग्नाइज और होता है, ये रिकग्निशन और होती है। एक होती है लीगल टर्म में रिकग्निशन, जिसे बोलते हैं डी ज्योरे रिकग्निशन, जो ममालिक एक दूसरे को लीगल तरीके से करते हैं। एक होता है टू एक्सेप्ट it, जैसे कि फॉर एग्जांपल इंडिया के बारे में कहा जाता है कि जी ये रिविजनिस्ट पावर है, ठीक है। आपको पता है कि इंडिया के अंदर जैसे फॉर एग्जांपल आरएसएस का जो पर्सपेक्टिव है कि वो एक कल्चरल लिंकेजेस बिल्ड करना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि ये सारा नेपाल शपाल, ये पाकिस्तान श्रीलंका है, ਸਾਡਾ है, ठीक है। सो वो बहुत सारी उधर भी एक माइंडसेट है, वो ये रहता है, ये शुरू से है। पाकिस्तान देखिए, पाकिस्तान ने भी तो नहीं माना ना इंडिया को बहुत सारे फैक्टर्स में से। वो जी वो हम हिंदू मुसलमान का करके हमने, सो हम जो नेशन स्टेट सिस्टम है उसको समझने में फेल हुए हैं कि नेशन स्टेट सिस्टम है क्या, जिसकी वजह से हमारे लिए मसाइल पैदा हो रहे हैं। सो ज़ाती तौर पर मैं ये समझता हूँ कि इंडिया बड़ा स्टेट है, उनको बड़ा दिल दिखाना चाहिए, उनको थोड़ी सी जिसे कहते हैं मैग्नानिमिटी दिखानी चाहिए और ख़ित्ते के तमाम ममालिक के साथ मिल के चलना चाहिए। और इंडिया का किरदार बड़ा ही रहना है जो भी हो, लेकिन वो अगर इस तरह पाकिस्तान या बाकी ममालिक के साथ अगर वो एक टफ लाइन लेंगे तो उनके लिए मसले हैं। देखिए इंडिया का जो इनर सर्कल है, जो फर्स्ट सर्कल जिसे कहते हैं, जिसमें हम हैं, पाकिस्तान है, अफगानिस्तान है, ये सारे, इन सारे ममालिक के साथ इंडिया को आइडियल रिलेशनशिप नहीं है, रिलेशंस नहीं है। आप इवन मालदीव्स के साथ चले जाएं, आप नेपाल में चले जाएं, आप जो है वो बांग्लादेश में आपको पता है एंटी इंडिया कंपेन चली है रिसेंटली, इंडिया आउट कंपेन चली है। सो वो रिलेशनशिप नहीं है, वो वो रिलेशंस नहीं है जो होना चाहिए।
देन पाकिस्तान के साथ वैसे मसले खराब हैं। हमारा भी अल्लाह के हुक्म से किसी से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन इंडिया के स्टेक्स बड़े हैं।
<laughs>
इंडिया के देखिए जिसके स्टेक बड़े होते हैं उसको थोड़ा they have to step back.
हाँ।
India is going for a global leadership की बात कर रहे हैं ना, they are asking for ji UNSC reforms की बात कर रहे हैं। वो कहते हैं हमें जनाब रेड सी में हम पहुंच जाएंगे। वो सिंगापुर को कह रहे हैं तुम्हारे घर में जो ये सामान आ रहा है ना, ये हम उधर खड़े हुए थे, हमारे बंदे खड़े हुए खड़े हैं सिक्योरिटी वाले, वो इसको आने दे रहे हैं। So they have they have a global role. Pakistan नहीं किसी को ये कहता कि जनाब आपके घर में जो सामान आ रहा है ना, ये हमारे लड़के भिजवाते हैं वहां से, या वहाँ पर पुलिस वाले या फौजी खड़े होते हैं तो आपके। सो इंडिया का रोल बड़ा है। सो जितना बड़ा रोल हो उतनी मैग्नानिमिटी दिखानी चाहिए। बट इवन देन ये पॉलिटिक्स है। सो क्योंकि इंडिया और पाकिस्तान के मसले में तो ये है कि थोड़ी हिस्ट्री ऐसी है, बड़ी स्ट्रेन किस्म की रिलेशंस है। जैसे अभी आ, कल परसों मेरा ख्याल है वहाँ पे पाकिस्तान के हाई कमीशन में तकरीब हुई तो कोई इंडियन गवर्नमेंट का बंदा वहाँ नहीं था। तो जब इंडियन हाई कमीशन इस्लामाबाद में करता तो कोई पाकिस्तानी गवर्नमेंट का बंदा नहीं जाता, विच इज़ नॉट गुड. बड़ी मैं समझता हूँ कि ये एक ये होना नहीं चाहिए, ये कोई बहुत अच्छी चीज़ नहीं है ये ये जो आ, कर रहे हैं। बहरहाल एनी हो ये लीडरशिप है।
खैर ये कहीं न कहीं चलता रहता है और शायद आगे जाके कुछ बेहतर।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और ये पूरा डिस्कशन आपको काफी पसंद आएगा और ये वीडियो आपको काफी मजेदार लगी होगी, जहां पे आपने देखा Arzoo kazmi के सवालों से बचता रहा Qamar Cheema, बातों को गोल गोल घुमाता रहा। वेल Qamar Cheema जैसे पाकिस्तानियों की यही प्रॉब्लम है कि वो सच्चाई को एक्सेप्ट नहीं करना चाहते और सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि वो अपने गिरेबान में कभी नहीं झांकेंगे और हमेशा ही ब्लेम गेम खेलेंगे। तो आशा करता हूं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी किसी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।